नमस्कार। बारिश में बुखार, बार बार बीमार। जी हाँ, आपके साथ भी अगर ऐसा होता है कि अभी जैसे बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश का मौसम आते ही आपको बार बार बुखार, फीवर, ज्वर जिसे बोलते हो आ जाता है, या जैसे ही बारिश का मौसम, कोई ठंडी का मौसम आता है तो आप देखते हैं कि आपको पाचन की तकलीफ होने लगती है, फीवर से परेशान रहते हैं, इस समस्या से परेशान है कि नाक से पानी गिरता है, जॉइंट पेन होने लग जाता है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि बारिश में बार बार बुखार क्यों आता है और उसके लिए क्या-क्या उपाय आयुर्वेद में बोले गए हैं। पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में और आज का टॉपिक है बारिश में बुखार के बारे में। देखिए, बारिश में जो बुखार आता है उसके बारे में कमाल का एक शब्द लिखा है वाग्भट ऋषि ने अष्टांग संग्रह नाम का जो उनका ग्रंथ है उसके चौथे अध्याय में उन्होंने ऐसे कहा है, मंदे अग्नौ बाधिते पुनः, ऐसे करके उन्होंने कहा है। उनका कहना है कि जब गर्मी का मौसम होता है, आदान काल जिसको हम संस्कृत में बोलते हैं, देखिए आयुर्वेद में साल को, ईयर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, आदान काल, विसर्ग काल। आदान काल गर्मी तक रहता है, उसके बाद विसर्ग काल चालू होता है, छः छः महीने का ऐसे पहले डिवाइड किया जाता था। तो वो बोलते हैं कि आदान काल मतलब जो गर्मी का टाइम था उस टाइम पे जो आपकी जठर अग्नि होती है वो मंद हुई रहती है और बारिश आने पे वे और कई गुना ज़्यादा मंद हो जाती है, इसलिए उन्हें कहा है मंदे अग्नौ बाधिते पुनः, कि बारिश में कमज़ोर थी, बारिश में और कमज़ोर हो गई। अब ये जब जब आपकी मंद अग्नि होगी तब तब आपको फीवर होगा। जो भी ज्वर आप अध्याय पढ़ेंगे आयुर्वेद में, ज्वर जिसे कि फीवर इंग्लिश में बोलते हैं, बुखार बोलते हैं, उसका पहला लक्षण है अग्नि का मंद हो जाना। बिना आपकी अग्नि मंद हुए, अग्नि मतलब जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, जो पाचन तंत्र है, बिना वो डाउन हुए आपको बुखार नहीं आ सकता। तो अग्नि क्योंकि ऑलरेडी डाउन थी, बारिश आते ही वो और डाउन हो जाती है, इसलिए आपको बुखार आता है। और ये बुखार आपको अलग-अलग फॉर्म में बाहर निकलेगा, malaria, typhoid, dengue, chikungunya, viral fever, इसे अलग-अलग तरीके से इन बुखार के कोई भी नाम हो सकते हैं, बट इसके होने का मेन कारण है मंद अग्नि। इसमें लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, देखो बीमारी क्यों है, अग्नि मंद होने के कारण। लोग क्या करते हैं, अरे बुखार आया है, कमजोरी आई है, नहीं खाएगा तो कमज़ोर हो जाएगा, तो ले चाय पी, ये ले खिचड़ी खा, या फिर खीर खा, या दूध का कुछ बनाकर दे देते हैं, या फिर कुछ मिठाई दे देते हैं। बीमारी है अग्नि के मंद होने के कारण, डाइजेशन डाउन होने के कारण। ऐसे में पहला लाइन ऑफ ट्रीटमेंट, पहला एक्शन जो आपको लेना चाहिए वो है फास्टिंग करना, या जिसे हम संस्कृत में लंघन बोलते हैं कि लंघन करो। क्यों लंघन करो? क्योंकि आपके शरीर की अग्नि डाउन है, उस शरीर को टाइम दो उसे हील होने के लिए। लोग गलती क्या करते हैं इसमें कि ठीक है नहीं खाएगा तो कमज़ोर हो जाएगा, तो दूध पिलाना चालू कर देते हैं। बुखार आया अगर किसी को आया तो हर दो दो घंटे में वो आदमी का देखो जिसको बुखार आया उसको खाने का बिल्कुल मन नहीं करेगा, उल्टा वो खाने को मना करेगा। फिर भी लोग ऐसे नहीं से ऐसे कैसे नहीं खाएगा, मेरे लिए तो खाना ही पड़ेगा, तुझे इसकी कसम उसकी कसम, और पता नहीं क्या क्या बोल के भर देते हैं।
और भरने के कारण अग्नि डाउन थी, वो अग्नि और डाउन हो जाती है, उसके कारण आम दोष पैदा होता है और उस व्यक्ति की बीमारी और कई गुना ज़्यादा बढ़ती चली जाती है। तो बारिश में या कभी भी जब आपको फीवर आएगा तो उसका पहला कारण होता है जठर अग्नि का मंद हो जाना। उसका पहला लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बोला है लंघन। लंघन मतलब उपवास करना। ये लंघन और उपवास कितने दिन तक करना है? तो जब तक वो जो व्यक्ति है जिसे ये बुखार आया है उसको भूख लगने नहीं लगती या उसको खुल के वो खुद खाने के लिए नहीं बोलता। इसके लिए एक दिन, दो दिन, तीन दिन तक का टाइम लग सकता है। तीन से पाँच दिन तक फास्टिंग कर सकते हैं। देखिए, फास्टिंग लोगों ने साठ साठ दिन तक किया है। अगर आपका वजन साठ किलो है तो आप सिक्सटी डेज, साठ दिन भी उपवास करोगे तो आप मरने वाले नहीं हो, आपका शरीर ख़त्म नहीं हो जाएगा। लोगों को क्या लगता है उन्होंने दो तीन दिन नहीं खाया तो बस अब तो प्राण जाने वाले, ख़त्म, खलास, फिनिश, टाटा बाय बाय, इस तरह की उनको फीलिंग आने लगती है। तो दो से तीन दिन तक उस व्यक्ति को लंघन करने दो, उपवास करने दो, भूख नहीं है तो कुछ खाने मत दो, ठीक। उसकी बॉडी खुद उसे रिकवर करना चालू कर देगी। तीन से पाँच दिन तक भी लंघन किया जा सकता है। लंघन तभी तक करना है जब तक बॉडी में फटीग ना आने लगे। फटीग मतलब बॉडी थकान ना आने लगे, कमज़ोर ना होने लग जाए। एक दो किलो वेट लॉस होगा, वो बाद में रिकवर हो जाएगा, बट लंघन तभी तक करना है जब तक थकान ना आए। एक नंबर दो, उस व्यक्ति को पानी पीने दीजिए, वो भी गर्म पानी, और बेटर होगा औषधि वाला पानी पीने दिया जाए। बीमारी क्यों हुई थी? अग्निमंद होने के कारण। तो आयुर्वेद में बोला गया है कि ऐसी चीज़ें जो जिससे कि स्वेद निकले, पसीना आए। बुखार में होता क्या है, आपके जो चैनल्स है शरीर के वो ब्लॉक हो जाते हैं, शरीर के सिस्टम में ब्लॉकेज आ जाता है। तो ऐसा पानी पियो जिससे कि स्टीव आपको पसीना आने में मदद मिले और आपकी अग्नि बढ़े। तो कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती है जो बुखार को कम करे? तो उसमें एक कमाल की दवा जो मिलती है उसका नाम है नागरमोथा, जिसे मुस्ता कहा जाता है। नागरमोथा नाम आप टाइप करेंगे आपको उसकी फ़ोटोस आ जाएगी, अलग-अलग लैंग्वेज में अलग-अलग चीज़ें बोलते होंगे। तो ये जो नागरमोथा है ये बुखार का फर्स्ट ड्रग ऑफ चॉइस आप बोल सकते हैं। ये किसी भी प्रकार का बुखार आया है अगर अग्नि डाउन होने के कारण, तो नागरमोथा या फिर जिसको मुस्ता संस्कृत में बोलते हैं उसका पानी जरूर पीना चाहिए। इस पे मैंने वीडियो भी ऑलरेडी डाल के रखा है। ये क्या करता है, ये आपके अग्नि को बढ़ाने में मदद करता है और जो भी टॉक्सिन्स इकट्ठा हुए या जो आम दोष या जो विष इकट्ठा है उसको शरीर से निकालने का काम करता है। अगर बुखार के साथ बहुत ज़्यादा गर्मी भी हुई है, हाथ पैर में जलन भी हो रहा है, एकदम आग हो रहा है, तो इसी में एक और दवा ऐड करनी चाहिए जिसका नाम है पापड़ा या फिर पित्त पापड़ा कहते हैं, जिसे संस्कृत में परपट बोलते हैं। तो 10 ग्राम नागरमोथा का पाउडर, 10 ग्राम पित्त पापड़ा, दोनों कड़वे होते हैं, इतना ध्यान रखिए।
ये आधे लीटर पानी में उबाल कर हाफ कर लीजिए। जब भी, भी प्यास लगेगी दो दो चार चार घूंट ये पानी दीजिए। ये पानी अच्छे से अग्नि बढ़ाने में मदद करेगा और जो भी फीवर आया है वो फीवर निकाल देगा। अगर जोड़ों में दर्द हो रहा है, इन सारी तकलीफ़ों को भी कम करने में मदद करेगा। फिर ऐसे ही एक बहुत ही आराम की दवाई मिल जाती है जो बीस तीस रुपये में, जिसको किरात तिक्त बोलते हैं या चिरायता बोलते हैं। बंगाल आसाम ये साइड में तो बहुत ही पिया जाता है, कड़वा बहुत होता है। तो इसका भी अगर आप पाँच ग्राम पाउडर लेकर आधे लीटर पानी में उबाल कर हाफ करके पीते हैं तो ये भी बुखार को अच्छे से कम करती है। अब देखिए, जितने भी बुखार उतारने वाली आयुर्वेद में दवाइयाँ हैं वो सब कड़वी है, तिक्त रस की है। तिक्त रस क्या करता है? अग्नि बढ़ाने का काम करता है। जो भी आपके शरीर में ब्लॉकेजेस है जिसके कारण अग्नि डाउन हुई है, उनको क्लियर करने का काम करता है। तो ये सारे काढ़े तीन से पाँच या सात दिन तक लेना चाहिए, जब तक भूख खुल के ना लगने लगे। जैसे ही भूख खुल के लगने लगी तब इन काढ़ों को बंद कर देना चाहिए और उसके बजाय जब उस व्यक्ति को भूख लगेगी तो ऐसे आइटम देने चाहिए जो पचने में हल्के हो, जैसे कि मूंग का पानी या फिर चावल का पानी, या फिर अभी कुछ वीडियो पहले मैंने लाहा लाजा के ऊपर वीडियो डाला था, वो चीज़ें ले सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं आप, जैसे पचास ग्राम मूंग ले लो या फिर पचास ग्राम चावल ले लो या पचास ग्राम लाहा ले लो, ठीक। उसको आठ सौ एम एल या फिर तीन ग्लास पानी में डाल दो, उबाल कर हाफ कर लो और ये वाला पानी उनको पीने के लिए दीजिए। कितने दिन? तीन दिन, पाँच दिन या सात दिन, जब तक उनकी भूख इतनी ना लग जाए कि ये जो दिया हुआ पानी है वो एक डेढ़ घंटे में अगर हजम होने लग गया और वो बोलेंगे अब इसका, अब मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा, मुझे खाने दो, केवल इससे मेरा काम नहीं चल रहा, तब टाइम आया है उनको पतला मूंग का खिचड़ी, मूंग का चावल दे दे के बारह से पंद्रह दिनों में या फिर मिनिमम सात दिन का टाइम देना चाहिए उनकी अग्नि बैलेंस होने में। तो पहले दो से तीन दिन पहले फास्टिंग, अगर बुखार आया है चाहे कोई भी फीवर हो वो कराओ। इसके बाद तीन से पाँच दिन तक जो है उनको कड़वा जो काढ़ा वाढ़ा बोला है ये दो, कुछ दिनों तक दो चार दिन तक मूंग का सूप ये दो, उनकी भूख खुलने लगे तब मूंग की खिचड़ी विचड़ी से लेके उनको रोटी के ऊपर जाइए। इस तरह का अगर पैटर्न फॉलो करते हैं तो जो बार बार बुखार आने की तकलीफ है उससे बचे रहेंगे। अदरवाइज़ अगर आप ये सोचेंगे ठीक है बुखार आया है ये गोली वो गोली, या फिर बुखार है तो ये खिला दो, दूध का कुछ खिला दो, मीठा खिला दो, अच्छा ये तो टॉनिक होता है, बादाम से ताकत मिलती है तो बादाम खिला दो, खजूर खिला दो, इन चक्करों में और डाइजेशन डाउन होगा और बीमारी बढ़ेगी। अब ये जो इस तरह से आपने बुखार को बाहर निकाला है, ये बुखार फिर से दोबारा ना आए उसके लिए जो भी नज़दीकी पंचकर्म सेंटर होगा आपके, वहाँ पे जाके विरेचन नाम का एक चिकित्सा होता है। विरेचन मतलब लूज मोशन कर करके शरीर में जो भी टॉक्सिन्स इकट्ठा हुए हैं, लीवर में, स्प्लिन में, आपके इंटेस्टाइन में, गट में, उन सबको निकाल देना। विरेचन में आपको पाँच दिन घी पिलाएंगे, दो दिन मालिश वालिश करेंगे और आठवें दिन आपको औषधि दे दे के दस बारह बार विरेचन कराएंगे, जिससे कि बुखार के बाद जिन लोगों को डैंड्रफ होता है या हेयर फॉल बहुत तेज़ी से होने लगता है कि बुखार जैसे ही गया बाल बहुत झड़ने लग गया, ये सारी तकलीफ़ों से आप बचे रहोगे और बार बार जो फीवर का रिकरेंस होता है वो आपको नहीं होगा।
तो ये जो उपाय वीडियो में बताए गए हैं वो अलॉन्ग विथ जो पंचकर्म में विरेचन है आप करते हैं तो बार बार बीमार या बार बार बुखार होने की जो टेंडेंसी है वो बारिश ही नहीं बाकी कोई भी मौसम में हो उसमें आपको ये फ़ायदेमंद रहेगा। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे कौन से टॉपिक पे आप वीडियोस देख देखना चाहते हैं वो भी बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।